हेलो डियर स्टूडेंट, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। अच्छा, एक सवाल कई दिनों से पूछा जा रहा है जब से ये आप लोग एग्ज़ाम देके आए हैं सर कि बी एल एल बी का कट ऑफ क्या होगा, कितने नंबर पे होना चाहिए। तो अब वो सीरीज आती जाएंगी क्योंकि आपके आंसर की आ गए हैं, मुझे बहुत सारे डाटा मिल चुके हैं। तो इस हिसाब से आपका मैं आज B H U B L L B की कट ऑफ क्या रहने वाली है कैटेगरी वाइज अच्छे से डिस्कस करते हैं, ठीक है। पहली बात तो बी एच यू में अगर आप पढ़ने का सोच रहे हैं और बी एल एल बी करने की सोच रहे हैं तो आपको पता होनी चाहिए यहाँ टोटल जो सीट है सत्तर, सेवेंटी। अब सेवेंटी सीट्स में आपको फाइट करना है और इसमें सारे बहुत सारे बच्चे होंगे, ठीक है। दूसरी जो आपके लिए बहुत बेहतर इंफॉर्मेशन है, आपको पता है कि हमारा टोटल छः सौ साठ नंबर की टोटल एडिंग होगी, जिसमें आपका लैंग्वेज होगा, चाहे आप लैंग्वेज में चाहे हिंदी इंग्लिश लिए हों, और जीटी होगा, और दूसरा लास्ट आपका डोमेन में लीगल होगा। तो ये टोटल मिला के साढ़े छः सौ पर मेरिट बनेगी। लेकिन बी एच यू क्या करता है, लैंग्वेज जो आपका भाषा में आया होगा, हिंदी या इंग्लिश जो आपने सब्जेक्ट दिया है दो सौ नंबर वाले में, उसमें से ये सिर्फ सौ काउंट करता है। कितने काउंट करता है सर? केवल सौ। अब बच गया सर सौ घटा देना साढ़े छः में से पाँच सौ पचास पर मेरिट बनेगी। तो मेरिट किस पर बनने वाली है? पाँच सौ पचास पर। अब कैटेगरी वाइज जो बच्चे जनरल के हैं, है ना, जो जनरल कैटेगरी के हैं वो मान के चलेंगे उनके एटलीस्ट नंबर कितने होने चाहिए, चार सौ साठ। अगर वो जनरल कैटेगरी से हैं तो उनके नंबर चार सौ साठ होनी चाहिए। फर्स्ट राउंड की कट ऑफ मैं बता रहा हूँ, और जाते जाते मैं आपको एक लास्ट राउंड की कट ऑफ भी बताऊंगा। एटलीस्ट दो राउंड तो होते होते हैं, कभी कभी तो एक ही राउंड में निपटा देते हैं। क्यों? क्योंकि सीटें कम है, ठीक, फिर भी दो राउंड होते हैं। तो जनरल कैटेगरी के जो बच्चे हैं वो चार सौ साठ नंबर लाना है उनको। जो ई डब्ल्यू एस के हैं, है ना, ई डब्ल्यू एस के बच्चे हैं, उनको एटलीस्ट उनके नंबर चार सौ पचास के आसपास हों तो उनका एडमिशन हो जाएगा। अगर आप ओ बी सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ठीक है, ओ बी सी कैटेगरी में थोड़ा सा वेरिएशन होता है, तो अगर आपके चार सौ चालीस नंबर आ रहे हैं तो आपका एडमिशन बहुत अच्छे से होने वाला है, ठीक, ओ बी सी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। वहीं अगर आप ये यस एस सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो एटलीस्ट आपके चार सौ नंबर होंगे तो तब भी आपका एडमिशन हो जाएगा। और एस टी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं तो आपके साढ़े तीन सौ नंबर होंगे, तब भी आपका एडमिशन बी एच यू के मेन कैंपस में होने वाला है, ठीक। एक सवाल आपका और रहता है कि सर क्या B H U B L L B के लिए कोई कॉलेज भी है? तो कोई कॉलेज नहीं है ना, B H U B L L B के लिए कोई एफिलिएटेड कॉलेज नहीं है, सिर्फ एफ एम सी है, मेन कैंपस है जिसमें सेवेंटी सीटें हैं, ठीक है। फ़ीस को लेकर आप बात करते रहते हैं तो इसकी फ़ीस जो है पैंतीस हज़ार पर सेमेस्टर है, है ना, पर सेम है। इसका मतलब सर आपको हर ईयर सत्तर के इनको देना पड़ेगा, ठीक है। तो तीन, अगर तीन साल का मिलाएंगे तो वो कितना हो जाएगा, मतलब तीन नहीं पाँच साल आपका है तो पाँच कितना, साढ़े तीन लाख, ठीक। तो ये टोटल जो आपके बहुत सारे सवाल रहते हैं कितना फीस लगेगा, क्या है, कैसे है, तो ये है, ठीक, क्लियर है। हाँ, एक बात और, आप प्लेसमेंट को लेकर पूछते रहते हैं, तो प्लेसमेंट को लेकर सत्तर में से अब तक जब भी प्लेसमेंट की बात हुई है, जब भी कंपनियां आई हैं, तो उसमें से देखा गया है कि एटलीस्ट दस परसेंट पंद्रह परसेंट बच्चे सिलेक्ट होते हैं, ठीक है। बाकी आप यहाँ से पढ़ लेने से आपको ये होगा कि आप जो सपना देखते हैं एक जज बनने का, वो पूरा हो सकता है। लेकिन सिर्फ पढ़ लेने से यहाँ से कंप्लीट नहीं होगा। यहाँ पढ़ लेने के बाद आप दो साल और मेहनत करेंगे, चाहे सेल्फ स्टडी करिए या फिर आप किसी के थ्रू आप जब भी तैयारी करेंगे, तो ये मान के चलिए आप जज बनने के एकदम बिल्कुल करीब होंगे, ये मैं कह सकता हूँ, ठीक है। लेकिन आपको दो साल बहुत अच्छे से देने पड़ेंगे, ठीक है। अदरवाइज़ अगर आप बी एल एल बी करते हैं तो आप एक छोटी शुरुआत कर सकते हैं, छोटी सैलरी से कहीं भी फॉर्म किसी का चैम्बर वगैरह ज्वाइन कर सकते हैं और प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये कहते हैं कि ये एक न्यू होती है इस यूनिवर्सिटी में पढ़ने से आपको आप बहुत पोटेंशियल आपके अंदर भर दिया जाता है और आगे चलकर आप मेहनत करेंगे। हाँ, शुरुआत में बहुत हार्डशिप होती है भाई, लॉ का फील्ड है, थोड़ा हार्डशिप है, थोड़ा नहीं बहुत कह सकते हैं, ठीक है। शुरुआत में बहुत पेन होता है, तो चाहे आप जिसमें तैयारी करेंगे, अगर आप दो तीन जज बनने की कोशिश करेंगे तो दो तीन साल लग जाएंगे आपको जज बनने में। अगर आप ठीक से अगर तैयारी कर लेंगे तब कब, जब आप सेमेस्टर के दौरान कर रहे थे तब तो आपको बहुत बेहतर है। उस समय तो अगर आपने तैयारी की है तब तो आपको पाँच साल पूरे होते होते आपको नौकरी तो एक साल में ही मिल जाएगी, क्योंकि आपने पाँच साल बहुत अच्छे से डेडिकेटेड थे, आपका एकदम ड्रीम क्लियर था कि भाई हमें क्या करना है, ठीक है। और पाँच साल एक लंबा ड्यूरेशन होता है, आप दो तीन साल मस्ती भी करते हैं तभी दो साल में आप जुडिशरी जैसे syllabus को आराम से एकदम ढा सकते हैं, है ना, उसको पढ़ सकते हैं, उसको तैयार कर सकते हैं। तो यही कुछ फ़ायदे होते हैं जब अच्छी यूनिवर्सिटी में आप कम उम्र में आ जाते हैं इंटर के बाद, ठीक है। फ़िलहाल हाँ, कट ऑफ की बात कर रहे थे तो कट ऑफ आपका यही रहेगा, तो आप इस कट ऑफ को देख लें और एकदम रिलैक्स हो जाएं। बाकी अब अब कमेंट में मत पूछना कि सर मेरा होगा कि नहीं होगा, है ना। ये देखो, जब भी आपको होगा नहीं होगा इसको देख लेना। हाँ, आ, बाकी तो अब मैं कह, अब थोड़ा सा अगर आप सेकंड कट ऑफ की बात करें तो मतलब अगर सेकंड कट ऑफ उसे आती नहीं है, कभी-कभी आ जाती है, अच्छे लक होते हैं तब, तो फिर आप मान के चलिएगा आप दस नंबर घटा के, है ना, मतलब दस नंबर आप कम करके चलिए। जब भी सेकंड कट ऑफ आएगी तो दस नंबर कम कर लीजिएगा। तो अगर सेकंड कट ऑफ नहीं आती है तो कोई बात नहीं, आप दूसरी यूनिवर्सिटी के पीछे पड़ जाएंगे, है ना। आपकी बी एल एल में तमाम यूनिवर्सिटीज़ हैं, आप कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं आप उसको देखना चाहते हैं तो playlist में जाएं, तमाम वीडियो हैं। और आपको ये लग रहा है कि सर मैं कैसे समझूं कि कोई यूनिवर्सिटी अच्छी है, तो बच्चों का इंटरव्यू है, देख लो भाई, बहुत सारे बच्चों का playlist में इंटरव्यू है। चैनल पे जाओ, एक playlist का सेक्शन होगा, क्या बोलते हैं बालक, playlist, P L A Y L I S T, इसमें जाओगे तो एक इंटरव्यू वाला सेक्शन होगा, है ना, जहाँ बच्चों का इंटरव्यू लिया गया है। देखो, समझो कौन सी यूनिवर्सिटी में वो पढ़ रहे हैं, कैसे पढ़े थे, तमाम बातें। तो वहाँ यूनिवर्सिटी में तुम भी अपना रजिस्ट्रेशन करवा लो, ठीक है, ओके। फ़िलहाल सभी को, सभी का एडमिशन हो, मैं ये चाहता हूँ। तो सभी को शुभकामनाएं, बेस्ट ऑफ लक, आपका एडमिशन हो, ठीक।